मंदसौर में मासूम के साथ हुई बर्बरता के दर्द को हर कोई समझ सकता है। उस मासूम ने जिसने दुनिया को ढंग से जाना भी नहीं था, उसको उन दरिंदों ने अपनी हवस का शिकार बना लिया। किसी ने सही कहा है कि समय बलवान होता है, समय के आगे कोई नहीं टिकता। जी हाँ, वही हुआ है मंदसौर की मासूम के साथ। सुबह तो उसके दादा उसको स्कूल छोड़कर समय पर चले गए, लेकिन किसे पता था कि शाम होते होते उनकी लाडली पोती को दरिंदे अपना शिकार बना लेंगे। जी हाँ, अगर मासूम के पिता 15 मिनट पहले आते तो शायद वो बच्ची उन दरिंदों के चंगुल में ना फंसती, क्योंकि वो दरिंदे कई दिनों से स्कूल के बाहर चक्कर लगा रहे थे और उस दिन उस मासूम का समय सही नहीं चल रहा था। किसे पता था कि वो उसकी जिंदगी में इतना बड़ा तूफान आने वाला है कि उसका दर्द उसको जिंदगी भर झेलना पड़ेगा। आपको बता दें, आरोपियों ने बच्ची के साथ बहुत दरिंदगी करी है, साथ ही उसको मारने के लिए गुप्तांग में लकड़ी तक डाल दी। वो मासूम इतनी डर गई है कि वो अपने माँ को छोड़कर कहीं जा भी नहीं रही। वहां मौजूद सभी उस बच्ची के दर्द से सहम जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर देश की बेटियां कब तक इस तरह दरिंदों का शिकार बनेंगी। SPN9 news room की रिपोर्ट।
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।